वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। आ आ।
माघ माह की गणेश जी की कथा। सतयुग में हरिश्चंद्र नाम के राजा राज करते थे। हरिश्चंद्र अत्यधिक सत्यवादी और बहुत धार्मिक प्रवृत्ति के व्यक्ति थे। उनके राज्य में प्रजा हर तरह सुखी व संपन्न थी। उनके राज्य में एक ब्राह्मण रहता था जिसका एक पुत्र था, परंतु ब्राह्मण की मृत्यु हो जाती है, जिससे उसकी पत्नी अपने पुत्र को पालती हुई गणेश चतुर्थी का व्रत रखती है। जब ब्राह्मणी का पुत्र कुछ बड़ा हुआ तो घर के आसपास ही वह खेलने लगा। ब्राह्मणी के घर के पास ही एक कुम्हार भी रहता था। उस कुम्हार को किसी ने बहका दिया कि यदि तू किसी बच्चे की बलि अपने आवा, आवा एक तरह की भट्टी होती है जिसमें मिट्टी के बर्तन पकाए जाते हैं, आवा में देगा तो तेरा आवा सदा जलता रहेगा और बर्तन पकते रहेंगे। यह बात कुम्हार के मस्तिष्क में बैठ गई। उसकी नज़र एक दिन उस ब्राह्मणी के बालक पर पड़ गई जो गणेश जी की मूर्ति से खेल रहा था। उसने बालक को उठाया और उसे आवे में रखकर आग लगा दी। काफ़ी देर तक जब बालक घर नहीं लौटा तो ब्राह्मणी बहुत दुखी होती है और उसके जीवन की रक्षा के लिए गणेश जी से प्रार्थना करने लगती है। गणेश जी ने उसकी बात सुनी और बालक की जान बच गई। कुम्हार को अब अपने अपराध का बोध हो गया था। अपने इस अपराध के बोध के कारण ही वह राजा हरिश्चंद्र के पास जाता है और अपने इस कुकर्म के लिए क्षमा मांगता है। राजा हरिश्चंद्र इस घटना के बारे में ब्राह्मणी से पूछताछ करते हैं तो वह कहती है कि गणेश जी का सकट चौथ का व्रत करने से ही मेरे बच्चे के प्राण बचे हैं। ब्राह्मणी और कुम्हार को भी कहती है कि तुम भी इस व्रत को करो, तुम्हारे भी सारे संकट व दुख दूर हो जाएंगे।
जय जय जी गणराज विद्या सुखदाता, धन्य तुम्हारो दर्शन मेरा मन रमता। जय देव जय देव। जय जय जी गणराज विद्या सुखदाता, धन्य तुम्हारो दर्शन मेरा मन रमता। जय देव जय देव। सिंदूर लाल चढ़ायो अच्छा गजमुख को, दो दिन लाल विराजे सुत गौरी हर को। हाथ लिए गुड़ लड्डू साई सुरवर को, महिमा कहे न जाए लागत हूँ पद को। जय देव जय देव। जय जय जी गणराज विद्या सुखदाता, धन्य तुम्हारो दर्शन मेरा मन रमता। जय देव जय देव। अष्टौ सिद्धि दासी संकट को बैरी, विघ्न विनाशन मंगल मूरत अधिकारी। कोटि सूरज प्रकाश ऐसी छवि तेरी, गंडस्थल मद मस्तक झुल शशि बिहारी। जय देव जय देव। जय जय जी गणराज विद्या सुखदाता, धन्य तुम्हारो दर्शन मेरा मन रमता। जय देव जय देव। भाव भगत से कोई शरणागत आवे, संतत संपत सब ही भरपूर पावे। ऐसे तुम महाराज मोको अति भावे, गोसावी नंदन निश दिन गुण गावे। जय देव जय देव। जय जय जी गणराज विद्या सुखदाता, धन्य तुम्हारो दर्शन मेरा मन रमता। जय देव जय देव।
Ganpat ki Seva मंगल की मेवा, सेवा से सब विघ्न टरे। तीन लोक 33 देवता, द्वार खड़े सब अरज करे।
द्वार खड़े सब अर्ज करे, द्वार खड़े सब अर्ज करे।
रिद्धि सिद्धि दक्षिण वाम विराजे, आन बान सो चमर करे।
आन बान सो चमर करे,
धूप दीप और लिए आरती, भक्त खड़े जयकार करे।
भक्त खड़े जयकार करे।
गुड़ के मोदक भोग लगत है, मूसक वाहन चढ़ा करे। सौम्य रूप सेवा गणपति की, विघ्न भाग जा दूर परे।
विघ्न भाग जा दूर परे, विघ्न भाग जा दूर परे।
भादो मास और शुक्ल चतुर्थी दोपारा पूर परे।
दोबारा पूर परे।
लियो जन्म गणपति प्रभु जी दुर्गा मन आनंद करे।
दुर्गा मन आनंद करे।
अद्भुत बाजा बाजा इंद्र का, देव बंधु जहाँ गान करे। श्री शंकर के आनंद उपजो, नाम सुनिया सब विघ्न टरे।
नाम सुन्या सब विघ्न टरे, नाम सुन्या सब विघ्न टरे।
आन विधाता बैठे आसन, इंद्र अप्सरा नृत्य करे।
इंद्र अप्सरा नृत्य करे।
देख वेद ब्रह्मा जी जाको विघ्न विनाशन नाम धरे।
विघ्न विनाशन नाम धरे।
एक दंत गज बदन विनायक, त्रिनयन रूप अनूप धरे। पग खंबासा उदर पुष्ट है, देख चंद्रमा हास्य करे।
देख चंद्रमा हास्य करे, देख चंद्रमा हास्य करे।
दे श्राप श्री चंद्रदेव को कलाहीन तत्काल करे।
कलाहीन तत्काल करे।
14 लोक में फिरे गणपति, तीन भवन में राज करे।
तीन भुवन में राज करे।
गणपति जी की पूजा करे से काम सभी निर्विघ्न सरे। श्री प्रताप गणपति जी की हाथ जोड़ स्तुति करे।
हाथ जोड़ स्तुति करे, हाथ जोड़ स्तुति करे।
गणपति की सेवा मंगल की मेवा, सेवा से सब विघ्न टरे। तीन लोक 33 देवता, द्वार खड़े सब अर्ज करे। द्वार खड़े सब अर्ज करे, द्वार खड़े सब अर्ज करे, द्वार खड़े सब अर्ज करे।
यतेन यज्ञमयजन्त देवा तानि धर्माणि प्रथमान्यासन्। तेह नाकं महिमानः सजन्त यत्र पूर्वे साध्याः सन्ति देवाः।
राजाधिराजाय प्रसय्य साहिवे नमो वयं वै श्रवणाय कुर्महे। समे कामाय काम कामाय मह्यम् कामेश्वरो वै श्रवणो ददातु। कुबेराय वै श्रवणाय महाराजाय नमः। ॐ स्वस्ति साम्राज्यं भौज्यं स्वराज्यं वैराज्यं पारमेष्टं राज्यं महाराज्यमाधिपत्यमयं समन्दपर्या ईस्यात् सार्वभौमः सार्वा युषान्तादा पराधात पृथिव्यै समुद्रपर्यन्ताया एकराडिति। तदप्येष श्लोको भिगितो मरुतः परिवेष्टारो मरुतस्यावसङ्गृहे आवीक्षितस्य कामप्रिये विश्वे देवा सभासद इति। ॐ एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्तिः प्रचोदयात्।